चलिए तो इसी भी शुक्का लेते बड़ी खबर का गुरुग्राम के दोरे पर मुखिमंत्वी मनुहलाल आपको बता दी कि अंडर पास का जो घाटन करते पर नजर आएंगे और इसी के साथ इस अंडर पास से लोगों को बेर जादा सहूलियत मिलेगी महाविर चौक के पास बना है नया अंडर पास दिली गुरुग्राम के बीच आवा जाही और आसान हो जाएगी 318 मिटर लंबा है महाविर चौक पर बना है अंडर पास जिसका जो घाटन सीम मनुहलाल करेंगे और जनता को यह समर्पित करेंगे तो दिली गुरुग्राम के बीच आवा जाही और भी आसान हो जाएगी क्योंकि अब एक ट्राफिक पहले देखा जाता था लेकिन आप कही ना कई जनता को ट्राफिक से निजाद भी मिलेगा और आज सीम मनुहलाल इसका उर्गाटन करते वे जनता को यह समर्पित करेंगे तो गुरुग्राम के दौरे पर मुख्यमंत्री मनुहलाल रहने वाले हैं और बेहत खास है आज और ऐसे में अंडर पास का उर्गाटन करते वे भी नज़र आएंगे तो लगतार ये बड़ीख वर आप टक पहुचा था रहे हैं अर मोख्यमंत्री द्वारा इसका उर्गाटन कीया और जंता को यह समर्पित किया गया आपको बताधे कि अंडर पासका मोख्यमंत्री ने उर्गाटन किया ये बड़ी खबर और आपको ये भी बता दे कि अंडर पास के उर्घाटन के बाद से जनता को भी अज़ादा सहूलियत हो चुकी है और आपको ये भी बता दे कि flyover का भी उर्घाटन किया है बसी flyover का C.M. Manohalala ने construction labor से ही इसका उर्घाटन कर आया है तो महविर्चोक के पास ये नया underpass बनाया गया और मुख्यादिति के तौर पर C.M. Manohalala शिर्कत करने के लिए पहुँचे 318 मीटर लंबा है महाविल चौक का ये अंडर पास और बेहत खास रहा है आज का दिन क्योंकि CM मनोलाल वहाँ पहुँचे और कंस्ट्रक्शन बरकर से इसका उर्घाटन करवाते वे भी CM मनोलाल नजर आए यानिके एक अलग तस्वीरे CM की देखी गई है बसरी चौक फ्लाइवर का आज उर्घाटन हुआ और बेहत खास आज का दिन रहा क्योंकि जिस तरीके से स्ट्रक्शन बरकर से इसका उर्घाटन करवाते वे नजर आए और CM की ये एक अलग तस्वीरे देखी गई जिसके हर कोई सरहना कर रहा है महाविर्ट चौक के पास अंडर पास का ये उर्घाटन हुआ अंडर पास से बहानों की आवा जाई अब और भी आसान हो जाएगी क्योंकि पहले लंबी कतारे लगी रहती थी 318 मिटर लंबी महाविर्ट चौक पर ये अंडर पास बनाया गया है जिसका सिये मनुहलाल आज उर्घाटन करते वे नजर आए बकादा यहाँ पर सिये मनुहलाल मौजूद रहें लेकिन सिये मनुहलाल का बड़पन देखिए कि उन्होंने एक कंस्ट्रॉक्शन वर्कर से इसका उर्घाटन करवाया है ते तस्वीरे हैं महाविल चौक के पास अंडर पास का अज उर्घाटन हुआ है और सिये मनुहलाल ने जनता को आज यह अंडर पास समर्पित कर दिया है अंडर पास से वहानों किया बजाही और भी असामनी से होगी और 318 मीटर लंबी महाविल चौक पर यह अंडर पास बनाया गया है लेकिन सिये मनुहलाल इस दर्मियान मौदूद जरूर रहे लेकिन इसका उर्घाटन जो है उन्होंने एक कंस्ट्रॉक्शन वर्कर से करवाया है यह तस्वीरे देखिए और सब को इस तस्वीर को देखने के बाद सिये मनुहलाल की सराना भी कर रहे है और आपको बता दे कि इस अंडर पास से लोगों को बहुत ज़्यादा सहूलियत मिल रही है क्योंकि पहले लंबी कतारे लगी रहती थी और ट्राफिक से लोग परिशान रहते थे लेकिन अब उन ट्राफिक से तमाम निजाथ मिल चुका है तो महाविर चौक के फ्लाइ ओवर का भी उर्खाटन किया गया महाविर चौक के फ्लाइ ओवर का उर्खाटन किया गया और इस दर मियान ये तस्वीरे देखे फ्लाइ ओवर से भी जनता को कासी ज़्यादा सहूलियत मिलेगी आपको बता दे कि ट्राफिक से जनता को निजात मिल चुका है तो आज महाविर चौक के फ्लाइ ओवर का उर्गाटन करते बिए सियम अनुलाल ने इस फ्लाइ ओवर को जनता के नाम समर्पित कर दिया है और जनता को इससे काफी जादा आसानी भी हो जाएगी तो महाविर चौक के फ्लाइ ओवर का उर्गाटन किया गया सियम अनुलाल की तरब से तस्मेरी भी लगताराब तक पहुशवा रहे है तो महाविर चौक के फ्लाइ ओवर का उर्गाटन रहा जिसमें और भी कई लोग मौझूद रहें और आपको यह बता किस प्लाई ओवर से जनता को काफी ज़ादा सहूलियत मिलेगी क्योंकि एक प्राफिक से जनता को तो निजात मिलेगी और आने जाने में भी और ज़ादा सहूलियत होगी तो GMDA ने बस अड़े के पास इस प्लाई ओवर का निर्मान किया है जिसका उर्गाटन आज CM ने किया महाविट चौक के प्लाई ओवर का CM ने उर्गाटन किया है और GMDA ने बस अड़े के पास प्लाई ओवर का निर्मान किया है जो कि आज जनता को समर्पित हो चुकी है महाविट चौक के फ्लाइ ओर का सिय मनोहलाल और घाटन करते बे नजर आए तीए तस्वीरे देखिए, आज सिय मनोहलाल इसका और घाटन करते के लिए पहुँचें ईर Contra फ्यरकराण के लिए पहोंचे यह त्स्विर sind है यह दोрий पर मुंखय मंत्री वेहाद खास है गुरुग्राम को जोगाते मिल रहे हैं और इसी के साथिए गुरुग्राम के चैनane आज flyover का उर्खाटन किया है C.A. Manola ने, बसी चौक के पास flyover का उर्खाटन किया गया और ये तस्वीरे, गुरुगराम की तस्वीरे हैं, जहाँ पर कारिकरम में C.A. Manola शुरिकत करते बें नजर आये, वहाँ पर मौझूद है C.A. Manola लगता ये तस्वीरे भी दिखाई जा प्लाई ओवर से जनता को बहुत जादा सहूलियत भी मिल रही है आपको यह भी बता दे चले कि GMGA ने इस प्लाई ओवर का उर्गाटन किया है यहाँ पर निर्मान किया गया है GMGA की तरफ से जिसका उर्गाटन CM मनहोलाल ने किया है और इसी के साथ आज अंडर पास का भी उर् तस्वीरे गुरुग्राम से हैं जहाँ पर महाविट चौक के पास अंडर पास का सबसे पहले CM ने उर्गाटन किया और उसके पास बजी चौक का यहाँ पर फ्लाई ओर का उर्गाटन CM मनहोलाल के तरफ से किया गया जिसका निर्मा GMGA की तरफ से किया गया है तो महाविट पास अंडर पास का भी उर्गाटन करते वे नजर आए यह तस्वीरे लगतार आप तक पहुचवा रहे हैं यह तस्वीरे देखिए गुरुग्राम की तस्वीरे हैं और आज गुरुग्राम वासियों को कई बड़ी सौगाते मिलने जा रही है तो बियत खास माना जा रहा ह और इसी के साथ कई गड़्मानी लोग भी दर्मियान महा पर मौजूद नजर आ रहे हैं और गुरुग्राम में आज सीय मनहोलाल तो आपको पता दी किया आज सीय मनहोलाल ने महाविट चौक पर बना अंडर पास का भी उर्गाटन किया है जो कि 318 फिट लंबी है और इसी के साथ बसी चौक के फ्लाइवर का भी सीय मनहोलाल और घाटन करते में नजर आ है शरी तो खबरों का सलस्या जारी रहेगा फिलार रुपते हापर एक छोटे से ब्रेक के लिए बेक के उस पार देखिए टॉप पचिस खबरे